असपास तमाम जगों पर लोग नए साल का स्वागत करते हैं जश्माते नज़र आया और कई ऐसे टूइस स्पॉर्ट है जहां पर लोगों की भीर नज़र आरा से ही में एक और स्पेसल जगह मिल गया राजधानी राची में लोगों को विधान सभा का नया भावजिया लोग से बना नया विधान सभा भवन एतिहासिक भी है और खूबसूरत भी विधान सभा की भव्यता की चर्चा ना सिर्फ अपने राज़ में हैं बलकि पूरे देश में भी है और यही वचा है कि विधान सभा राची एक टूरिस्ट प्लेस भी माना चाता है जहां लोग पहुच कर विधान सभा की खूबसूरती को अपने कैमरे में कैद करते हैं वही अगर विधान सभा को देखने का मौका भी हो और दस्तूर भी तो भला क्या कहने इसलिए नए साल का पहला दिन विधान सभा की खूबसूरती को निहारने लोग बड़ी तादाद में पहुच साल 2021 के पहले दिन सभी की जुबा पर सिर्फ एक ही प्राथना है कि जिस तरीके से कोरोना ने साल 2020 में पूरी दुनिया को परेशान किया इस महामारी से सब को निजात मिले और जिंदगी पट्री पर फिर से लोटाए कोरोना के वज़र से और भी कई सारी मतब प्राकिरदिक अब पताएं अलग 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 देशों में देखने को मिली है तो अभी हम आगे 2021 को हम चाह रहे हैं कि सब कुछ नया हो सब कुछ नए तरीके से हम शुरुआत करें ठीक है ना और चुकि ये विधान सभा की विल्डिंग यो नई बनी है तीक है ना काफी खम भी उच्चुक थे कभी दूरों से सुन रखा था कि नई बिल्डिंग बनी है तो हम चाह रहे थे कि यहाँ पर आएं बड़ चुकि कोरोना के करणा हमें मौकान नहीं मिल पा रहा था युआओं के पास तेज रफ़तार बाइक थी जिससे वो पूरे इलाके का चक कर काटते नजर आए तो वही बर्थडे सेलिबरेशन के नाम पर भी युआओं की मस्तित देखी गई राची स्थित क्रिकेट स्टेडियम में भी भारी संक्या में लोग स्टेडियम का दीदार करने पहुँचे आम लोगों के लिए स्टेडियम के दरवाजे खोल दिये गए है नए साल के जश्न को लेकर एक और जहां पार्कों में मायूसी है तो महीं जार्खन विधान सभा के नए भवन के बाहर हजारों की संख्या में लोग नए साल का जश्न मनाते नजर आए निउस इलेवन भारत के लिए कैमरा परसंद राजेश के साथ मुहम्मद इम्रान की रिपोर्ट और फिलाले आप बुलेटवी रुक तेक छोटर से ब्रेक लिए जल आज़ोरेंगे कुछ और हैं खबरों के साथ